आपके साथ प्रशान तीवी के जाने माने एक्टर रितुराच अब हमारे बीच नहीं रहे 69 साल की उम्र में ही एक्टर ने दुनिया को अलविदा कह दिया है बताया जा रहा है कि कार्डिक अरेस्ट से एक्टर का निधन हो गया है तुराच को पहले से ही पैंक्रियास से समधित हेल्थ इशूस थे और उनका ट्रीटमेंट भी चल रहा था हाला की कार्डिक अरेस्ट के चलते एक्टर की मौत हो गई इस खबर के सामने आने के बाद से ही टीवी इंजस्ट्री के साथ साथ बॉलिवुड भी शोक में डुब गया है एक्टर के फैंस को भी इस खबर से जोर का चटका लगा है किसी को यकीन नहीं हो रहा कि एक्टर अब इस दुनिया में नहीं रहे रिपोर्ट्स की माने तो एक्टर के निधन की जानकारी उनके खास दोस्त अमिद बहल ने दी है एक लीरिंग वेबसाइट को उन्होंने बताया कि कारण उनका निधन हो गया उन्हें कुछ समय पहले पैंकरियास के इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया था घर लोटने पर कुछ रिद्य समंदी जट रुताएं हुई और उनका निधन हो गया बतादी की रितुराज के इस तरह चले जाने पर बॉलिवुड से लेकर टीवी स्टा सोशल मीडिया के जरिये अपना दुख जाहिर कर रहे हैं बॉलिवुड एक्टर अर्शद वार्शी ने एक्स पर दुख जताते हुए लिखा मुझे जानकर बहुत दुख हुआ की रितुराज का निधन हो गया हम एक ही बिल्डिंग में रहते थे वे एक निर्माता के रूप में मेरी पहली फिल्म का हिस्सा थे एक दोस्त और एक मान अभिनेता को खो दिया आपकी याद आएगी भाई टीवी एक्टरेस कवीता कौशिक ने दुख जाहिर करते हुए लिखा अद्भुत अभिनेता क्रेजी एनर्जी एक पाटी का जीवन कुटुम्ब में मेरे स्क्रीन पिता उनसे बहुत कुछ सीखा बहुत जल्दी चले गए रितुराज आपको शांती और वे सब मिले जो आप दूसरी दुनिया में ढूंड रहे थे मैं सोनु सूद ने शोक प्यक्त करते हुए लिखा आर आईपी भाई रितुराज टीवी एक्टर सुकृती कंडपाल ने दुख जाहिर करते हुए लिखा मैं इस बारे में पूरी तरह से अंजान थी यह वास्तव में मेरे लिए चौकाने वाली खबर है जीवन बहुत आप्रत्याशित है रितुराज सर इतने वरिष्ट अभी नेता थे उनसे मिले हुए काफी समय हो गया है मैं मेरे पहले शोका भी हिस्सा थे यह वास्तव में हमारे उद्ध्योक के लिए एक बड़ी च्छा थी मुझे नहीं पता कि क्या काम बतादी की रितुराज सिंग ने कई फिल्मों और टीवी शोज में काम किया था उन्होंने अपने करियर की शुरुआत नब्भे के दशक में थेटर से की थी पहले ही शो में उनकी एंट्री हुई थी शो में एक्टर को काफी पसंद किया जा रहा था हाला कि किस दुनों से वो शो से भी गायब चल रहे थे जिसके पीछे उनकी खराब सेहत बताई जा रही थी टीवी शोज के साथ-साथ एक्टर ने फिल्मों और वेब सीरीज में भी काम किया है वो बदरीनात की दुलहनिया में वरुन धवन के पिता के रोल में दिखाई दिये थे वही हाली में वो फिल्म यारियां टू में भी दिखाई दिये थे बले ही रितुराद सिंग अब हमारे बीच ना रहे हो लेकिन उनके चाहने वालों के दिलों में वो हमेशा रहेंगे